इस अनोखी कहानी की शुरुआत होती है जैक नाम के एक आदमी को दिखाते हुए, जो कई घंटों से जमीन पर बेहोश पड़ा हुआ था। जैक तो अपने हाथ पर एक छोटा सा डिवाइस बंधा हुआ देखता है। आखिर वो क्या चीज थी जैक को इस बारे में कुछ भी नहीं पता। वो तो उसके हाथ से निकल ही नहीं रही होती। अब जैक को अपने आसपास एक लेडी की फोटो मिलती है। जैक तो फोटो उठाकर देखने लग जाता है, लेकिन उसे कुछ समझता ही नहीं। चौंका देने वाली बात तब होती है जब जैक को अपना नाम तक नहीं पता होता। तभी अचानक घोड़े पर सवार कुछ लोग जैक के पास आने लगे थे। वो सब तो जैक पर हमला करने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन जैक ने तो बड़ी फुर्तीली तरीके से उन सारे लोगों को मारना स्टार्ट कर दिया था। जैक तो पहले से बहुत ही ज्यादा गुस्सैल और जानलेवा हो चुका होता है। इन्हीं सारी चीजों की वजह से जैक ने उन आदमियों को जान से मार दिया था। अब वो उन्हीं में से एक आदमी के कपड़े, बंदूक और सारी चीजें लेकर वहां से निकल जाता है। जैक के पेट में तो काफी ज्यादा चोट लगी हुई होती है, इसीलिए वो पास ही वाले गांव के एक घर में चला गया था। पर वहां पर माइक नाम का आदमी अपनी गन निकालकर जैक को पॉइंट कर देता है, क्योंकि माइक को लग रहा था कि जैक एक घुसपैठिया है और यहाँ पर चोरी करने आया है। लेकिन जैक को तो अपना नाम भी नहीं पता होता। वो तो सिर्फ इतना कहता है कि मैं इस जगह पर आराम करने आया था। तब जाकर माइक समझ गया था कि शायद जैक को कुछ मदद की जरूरत है, इसीलिए अब माइक बड़े आराम से जैक की बातें सुनता है, जिससे कि उसे पता चला कि जैक के पेट पर काफी गहरा जख्म है। इसीलिए माइक जैक को सुलाकर उसकी मरहम पट्टी करने लगा था। पर अब थोड़ी देर में बाहर से लगातार गोलियां चलने लगती हैं। ये काम पर्सी नाम का एक बदमाश कर रहा था, जो माइक के बारे में लगातार गोलियां चलाते ही जाता है। एक वर्कर और उसकी वाइफ बाहर निकल के पर्सी को ये ना करने के लिए कहते हैं, क्योंकि वो हमेशा की तरह गोलियां चलाता और ड्रिंक्स पीने के कभी पैसे ही नहीं देता। इस बात से पर्सी बहुत ही ज्यादा गुस्सा होकर उस एम्प्लॉय को डराने के लिए चारों तरफ गोलियां चलाने लग जाता है। पर तभी सही समय पर वहां माइक आकर पर्सी को रोकता है। जैक भी खड़ा होकर ये सारी चीजें देख रहा था। तभी पर्सी एक अलग ही एटीट्यूड में जैक के पास जाकर उसे धमकाने लगा था, लेकिन यहाँ जैक किसी की भी सुन के नहीं लेने वाला था। वो तो पर्सी के मेन पार्ट पर ही हमला कर देता है। वो तो अपने गन की मदद से जैक को जान से मारने ही वाला होता है, लेकिन लकीली वहाँ कुछ शेरिफ आ जाते हैं जिन्होंने पर्सी को गिरफ्तार कर लिया था और अब वो लोग पर्सी को सजा देने के लिए उसे जेल में लेके जाकर बंद कर देंगे। अब हमें उसी गांव में मौजूद तीन आदमियों को दिखाया जा रहा था जो आराम से ड्रिंक्स पी रहे थे। तभी उनमें से एक आदमी पास ही वाले तालाब में जाने लगा था नहाने के लिए, लेकिन अगले ही मोमेंट में उस जगह पर एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है, जैसे कि कोई चीज बहुत ही ज्यादा स्पीड में आसमान से नीचे गिर गई हो। वो आदमी जो तालाब की तरफ गया था, जब वो अपने दोस्तों के पास आता है तब उनमें से उसे कोई भी जिंदा नहीं मिला था। आसपास के सारे पेड़ पौधे जलकर राख हो चुके थे। अब हमें पर्सी को दिखाया जाता है जिसे कि जॉन नाम की एक इंस्पेक्टर ने जेल के अंदर बंद कर दिया था। जॉन ने पर्सी को साफ-साफ कह दिया होता है कि तुम्हारा गुनाह बहुत ही बड़ा है, इसीलिए तुम्हें अपनी आधी जिंदगी जेल में ही गुजारनी पड़ेगी। पर्सी इस बात से बहुत ही ज्यादा डर कर गिड़गिड़ाने लगा था।
लेकिन जॉन तो अपने डिपार्टमेंट का डॉन था, वो किसी की नहीं सुनने वाला। तभी अचानक जॉन की नजर अपने स्टेशन में लगी एक पोस्टर पर पड़ती है जिस पर जैक की फोटो छपी हुई थी और लिखा था कि ये एक बहुत ही बड़ा वांटेड क्रिमिनल है। ये बात जॉन को पता नहीं होती, नहीं तो वो जैक को भी अपने साथ लेकर आ जाता। इसीलिए अब जॉन अपने बाकी पुलिस ऑफिसर्स के साथ निकल पड़ता है जैक को पकड़ने के लिए। वहीं दूसरी तरफ जैक एक बार में आकर एकदम चिल होकर बियर पी रहा था। जैक को वहां पर एवा नाम की एक लड़की मिलती है जो उसे बहुत देर से घूरते जा रही थी और अब आकर उससे बात करती है। एवा ने तो जैक से पूछा कि तुम्हारे हाथ पर लगा हुआ ये डिवाइस क्या है, लेकिन जैक को तो इस बारे में बिल्कुल भी पता ही नहीं होता। पर अब अगले ही मोमेंट में जॉन अपने सारे शेरिफ दोस्तों के साथ आ गया होता है जैक को पकड़ने के लिए। जॉन ने जैक को साफ-साफ कह दिया था कि तुम सरेंडर कर दो, नहीं तो तुम्हारे लिए बहुत ही बुरा हो जाएगा। पर जैक भी किसी से कम नहीं होता, वो तो उल्टा पलटवार करने लगा था जॉन और उसके सारे ऑफिसर्स पर। हालांकि जैक ने अपनी गन निकाल ली थी, लेकिन वो अपनी गन की एक बुलेट्स भी नहीं वेस्ट करता और वहां मौजूद सारे ऑफिसर्स को बहुत ज्यादा मारता है, जिससे कि हमें पता चल रहा था कि जैक फाइटिंग में कितना ज्यादा अच्छा है। लेकिन अब पीछे से एवा ने मौका देखकर जैक के सर पर हमला कर दिया होता है, जिससे कि जैक नीचे गिरकर तुरंत ही बेहोश हो जाता है। अब यहाँ जैक को अपने पास्ट के थोड़े से विजन्स आ रहे थे, जिसमें कि जैक अपनी बहुत ही ब्यूटीफुल वाइफ को देखता है। जैक के तो आलीशान घर में बहुत सारा सोना मौजूद था, पर आखिरकार ये रियलिटी थी या फिर जैक का एक सपना। अब थोड़ी देर बाद जैक जब अपनी आंखें खोलता है तब वो जेल के अंदर मौजूद था। उसके ठीक साइड वाले जेल में पर्सी भी कैद होता है, जो उसे बहुत ही बुरा भला कह रहा था। जैक का तो पर्सी की बातों से एकदम सर दर्द देने लगा होता है, इसीलिए उसने पर्सी को एक पंच मार के वहीं पर बेहोश कर दिया था। अब हमें विड्रॉ नाम का एक आदमी दिखाया जाता है, जो उसी आदमी को टॉर्चर कर रहा था जो तालाब के पास गया होता है और वहां पर धमाका हो गया। विड्रॉ तो उस अनजान आदमी से पूछ रहा था कि आखिर मेरे बाकी लोग कहाँ गए। वो अनजान आदमी तो सच में बहुत ही ज्यादा डर गया था। तभी अचानक उस जगह पर विड्रॉ के कुछ आदमी आ जाते हैं और उसे बताते हैं कि आपके बेटे पर्सी को जेल के अंदर कैद कर दिया गया है। ये बात सुनने पर विड्रॉ बहुत ही ज्यादा आग बबूला हो गया। यहाँ हमें पता चला कि विड्रॉ ही पर्सी का फादर है और अब अपने बेटे को बचाने के लिए विड्रॉ साथियों के साथ निकल पड़ा था जेल की तरफ। वहां अब इंस्पेक्टर जॉन जैक और पर्सी को एक दूसरी जेल में ट्रांसफर करने के लिए लेकर जा रहे होते हैं। रास्ते में एवा जैक से बात करने की बहुत कोशिश कर रही थी, लेकिन जैक एवा को बिल्कुल भी भाव ही नहीं देता। पर अब थोड़ी देर के अंदर ही विड्रॉ अपने सारे आदमियों को लेकर उस जगह पर आ जाता है। विड्रॉ ने इंस्पेक्टर जॉन को धमकाते हुए कहा कि तुम मेरे बेटे को रिहा कर दो, नहीं तो तुम्हारी जान भी जा सकती है। पर अब वहां पर मौजूद सारे लोग आसमान में कुछ लाइट्स चमकते हुए देखते हैं। थोड़ी देर बाद पता चला कि ये सब एलियंस के स्पेसक्राफ्ट हैं जो लगातार अब वहां पर मौजूद सभी लोगों पर लेजर बीम से हमला करने लगे थे।
विड्रॉ और उसके साथी नहीं समझ पाते कि आखिर ये हमला हो क्यों रहा है। लेकिन उस समय एलियंस का हमला इतना ज्यादा हो गया था कि आसपास के सारे घर डिस्ट्रॉय होते जा रहे थे। वो एलियन की स्पेसशिप ना ही सिर्फ इंसानों पर हमला कर रही थी, बल्कि कई लोगों को अपनी स्पेसशिप के अंदर खींच ले रही होती है। एलियंस ने तो मारिया नाम की एक औरत, जॉन और पर्सी को भी अपनी स्पेसशिप के अंदर खींच लिया था। जैक ने यहाँ पर नोटिस किया कि उसके हाथ पर लगा हुआ वो डिवाइस अचानक एक्टिवेट हो गया है और उसके अंदर से कुछ रोशनी निकल रही है। थोड़ी देर बाद जैक को पता चला कि ये एक तरीके का हथियार है जिसकी मदद से वो ध्यान लगा कि पिंजड़े के दरवाजे पर शूट करता है। ताज्जुब की बात थी कि ये हमला इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि दरवाजे के टुकड़े टुकड़े हो गए थे। और अब जैक भी बाहर निकलकर सारी चीजें देखता है कि कैसे एलियन स्पेसशिप हमला कर रही है। तभी जैक की तरफ एलियन स्पेसशिप लगातार लेजर बीम मारती जा रही थी, लेकिन अब जैक के हाथ में भी एक हथियार होता है। वो उसी की मदद से एलियन स्पेसशिप के ऊपर निशाना लगाकर फायर कर देता है, जिससे कि उन एलियन स्पेसशिप को बहुत ही ज्यादा डैमेज हुआ। वो तो नीचे आकर पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। विड्रॉ और उसके बाकी सारे साथी भी इकट्ठा हो जाते हैं। तभी उन्हें पास ही वाले घर में से किसी औरत के चिल्लाने की आवाज आ रही थी। परछाई की वजह से उन सभी को दिख रहा होता है कि घर के अंदर एक खतरनाक एलियन मौजूद है जो उस औरत पर हमला कर रहा है। विड्रॉ और जैक जैसे ही औरत को बचाने जाते हैं, तभी वो एलियन अपनी जान बचाकर जंगल के अंदर भाग गया था। लेकिन अब विड्रॉ बहुत ही ज्यादा टेंशन में होता है कि एलियंस उसके बेटे को लेकर चले गए। विड्रॉ ने तो जैक के हाथ पर लगे हुए उस डिवाइस को देख लिया था जिससे कि उसने स्पेसशिप को डैमेज दिया होता है। इसीलिए अब विड्रॉ जैक को कह रहा था कि तुम प्लीज मेरे बेटे पर्सी को ढूंढने में मदद करो। लेकिन जैक का तो इन सारी चीजों में कोई इंटरेस्ट ही नहीं था। वो विड्रॉ को पहली बात पे ही मना कर देता है कि मैं तुम्हारी मदद नहीं करने वाला, जिसके बाद जैक उस जगह से अकेले ही निकल पड़ा था। लेकिन यहाँ विड्रॉ ने अपने आदमियों के साथ डिसाइड किया कि वो किसी भी हालत में अपने बेटे को बचा कर ही रहेगा। अब अगले दिन हम जैक को देखते हैं जो किसी रास्ते पर लगातार आगे बढ़ रहा था, लेकिन जैक ने नोटिस कर लिया था कि एवा लगातार उसका पीछा कर रही है। जैक तुरंत ही चकमा देकर एवा को जाकर पकड़ लेता है। वो तो डायरेक्टली एवा से पूछने लगा था कि आखिर तुम मेरे पीछे क्यों आ रही हो। एवा के पास कोई जवाब नहीं था, इसीलिए जैक उसे अपने रास्ते पर जाने के लिए कहता है। वहीं दूसरी तरफ अब विड्रॉ अपने बेटे पर्सी को ढूंढने के लिए और भी ज्यादा डाकुओं और लोगों को जमा कर लेता है। विड्रॉ की टीम में तो डॉक नाम का आदमी भी शामिल हो गया था जो मारिया का हस्बैंड होता है। और अब वो सब निकल पड़े थे विड्रॉ के बेटे पर्सी की जान बचाने के लिए। यहाँ पर जैक कई घंटों का सफर तय करके एक ऐसे घर के पास आ गया था जैसे कि वो अपने इमेजिनेशन और सपने में देखा करता। इसी घर के अंदर जैक की वाइफ भी रहा करती थी। जैक के घर के अंदर घुसते ही उसे फिर से एक विजन आता है जिसमें कि वो इसी घर में अपनी वाइफ से मिलने आया था। लेकिन इस बार जैक अपनी वाइफ को बहुत सारा सोना देता है। जैक की वाइफ तो ये देखकर एकदम ज्यादा चौंक गई थी कि आखिर जैक को ये सारे सोने कहाँ से मिले। पर तभी अचानक उन सोने के सिक्कों में कुछ चेंजेस होने लग जाते हैं और अब घर की छत को तोड़ते हुए उन्हीं खतरनाक एलियन स्पेसशिप ने जैक की वाइफ को पकड़ लिया था। वो तो उसकी वाइफ को अपने स्पेसशिप के अंदर पकड़ के लेके चले जाते हैं। और अब जैक को इन विजन्स की मदद से इतना तो पता चल गया था कि उसकी वाइफ को एलियंस ने किडनैप किया है। इसीलिए अब जैक डायरेक्टली विड्रॉ के पास जाकर कहता है कि मैं भी तुम्हारी इस मिशन में शामिल होना चाहता हूँ। और अब वो सब साथ मिलकर लगातार आगे बढ़ने लगे थे। थोड़ी दूरी पर ही उन्हें एक बहुत ही बड़ा स्पेसशिप क्रैश लैंड हुआ मिलता है। अब यहाँ बहुत ज्यादा रात होने की वजह से उन सारे लोगों ने स्पेसशिप के अंदर ही रात गुजारने का डिसाइड किया। सभी लोग तो बड़ा कंफर्टेबल होकर स्पेसशिप के अंदर चले जाते हैं। यहाँ पर डॉग जो मारिया का हस्बैंड था वो तो निशानाबाजी का प्रैक्टिस कर रहा होता है, क्योंकि उसे किसी भी हालत में एलियंस से चंगुल से अपनी वाइफ को छुड़ाना था। वहीं दूसरी तरफ जैक और एवा एक दूसरे से बातें करते रहते हैं। एवा तो जैक को थैंक्स कह रही थी कि तुम इस मिशन में शामिल हुए, पर तभी अचानक जैक के हाथ में जो डिवाइस लगा होता है वो ब्लिंक करने लगा था, जिससे जैक को अंदाजा हो जाता है कि आसपास कोई ना कोई एलियन तो मौजूद है। अब उसी स्पेसशिप के अंदर एक बच्चा अकेले ही घूम रहा था, पर तभी अचानक उस लड़के के सामने स्पेसशिप में मौजूद एक खतरनाक एलियन आ जाता है। उस एलियन का तो पूरा बॉडी स्ट्रक्चर काफी ज्यादा अजीब था। अब वो एलियन जैसे ही लड़के पर हमला करता तभी माइक बीच में आकर उस एलियन से लड़ने लग जाता है, लेकिन उस खतरनाक एलियन के सामने माइक की एक भी नहीं चलती। वो खतरनाक एलियन तो अपने नुकीले पंजे और नुकीले दांत माइक की बॉडी में धसाता जा रहा था। तभी जैक वहां पर आकर अपने हाथ पर लगी मशीन की मदद से उस एलियन पर लेजर बीम से अटैक करता है। एलियन को इस हमले से बहुत ही ज्यादा डैमेज हो रहा था, इसीलिए वो माइक को तुरंत ही छोड़कर स्पेसशिप से बाहर निकल जाता है। जैक जब माइक के पास पहुंचा तब वो बहुत ही ज्यादा घायल होकर अपनी आखिरी सांसें ले रहा था। माइक जैक को प्रॉमिस करने के लिए कहता है कि तुम इन सारे लोगों की अच्छे से प्रोटेक्शन करोगे, जिसके बाद माइक की डेथ हो जाती है। जैक, एवा और बाकी लोगों को भी इस बात से बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था। सुबह होने पर उन लोगों ने माइक की बॉडी को पूरे रीति रिवाज के साथ अंदर दफना दिया था। अब यहाँ विड्रॉ और बाकी सब जमीन पर मौजूद एलियन के पैरों के निशान को फॉलो करने लग जाते हैं, जो लगातार पहाड़ी वाले इलाके में जा रहे थे। थोड़ी दूर तक पहुंचने के बाद विड्रॉ और उसके साथियों के सामने कुछ डाकू आ जाते हैं। हालांकि वो सब डाकू पहले उन लोगों पर हमला करने ही आए हुए होते हैं, पर जैसे ही उन डाकुओं ने जैक को देखा तब वो उसे पहचान गए। दरअसल कुछ समय पहले जैक इन सभी डाकुओं का सरदार हुआ करता था, लेकिन जैक की सारी यादें मिटने के बाद उसे कुछ भी याद नहीं रहता। पर तभी भी जैक नाटक करने लगता है कि वो उन सभी डाकुओं का सच में सरदार है, जिसके बाद वो डाकू जैक और बाकी सभी को अपने अड्डे पर लेकर चले गए थे। अब उनके अड्डे पे आने के बाद जैक की ही टीम का एक मेंबर उसे चैलेंज करने लगता है। वो कह रहा था कि इस टीम का नया सरदार अब मैं हूँ उसने तो देखते ही देखते जैक पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन जैक ने अपनी जान बचाने के लिए अपने हाथ पर लगे हुए डिवाइस की मदद से उस दूसरे आदमी पर फायर कर दिया था, जिससे कि वो तुरंत ही मारा जाता है। ये देखकर डाकुओं की पूरी गैंग एकदम से बौखला जाती है। वो सब तो अब लगातार जैक, विड्रॉ और उसके लोगों का पीछा करने लगे थे मारने के लिए। लेकिन उनकी पूरी टीम जब भागते भागते एक बड़े से मैदानी वाले इलाके में आ जाती है, तभी आसमान में बहुत सारे एलियंस की स्पेसशिप आ जाती है जो लगातार उन लोगों पर हमला करने लगी थी। अब जैक को पूरी तरीके से पता चल गया था कि वो अपने हाथ पर लगे हुए डिवाइस को किस तरीके से यूज कर सकता है, इसीलिए अब वो खुद और अपने दोस्तों को बचाने के लिए उन एलियन स्पेसशिप पर लगातार वार करते जा रहा था। कई सारी स्पेसशिप तो डैमेज होकर धाराशाही हो जा रही थी, लेकिन अब एक एलियन स्पेसशिप ने एवा को अपने अंदर खींच लिया होता है। वो तो उसे अपने साथ पकड़ कर लेकर जा रहे थे। तभी जैक ने एवा को बचाने के लिए स्पेसशिप के ऊपर एक लेजर बीम मार दी, जिससे कि स्पेसशिप ठीक से उड़ नहीं पा रही थी। जैक लगातार स्पेसशिप का पीछा करते ही जाता है। अब जैक एक पहाड़ी पर था और स्पेसशिप उसके काफी ज्यादा क्लोज होती है, इसीलिए जैक ने तुरंत ही स्पेसशिप के ऊपर जंप लगा लिया। एक बड़ा सा पानी वाला इलाका आने के कारण जैक ने उसी मशीन की मदद से स्पेसशिप पर फिर से फायर कर दिया था, जिससे कि स्पेसशिप पर जैक डायरेक्टली पानी के अंदर क्रैश हो जाते हैं। एवा भी एकदम सही सलामत स्पेसशिप से बाहर निकल गई थी, इसीलिए अब जैक एवा को लेकर तुरंत ही किनारे पर आ जाता है। जैक पता नहीं क्यों एवा को देखकर पहली बार बहुत खुश हो रहा था। शायद से जैक को एवा से कहीं ना कहीं प्यार हो गया है। पर तभी अचानक उन दोनों के सामने स्पेसशिप में मौजूद एक बड़ा सा एलियन आ जाता है, जिसने एवा के पेट में अपने नुकीले पंजे घुसाकर उसे दूर फेंक दिया था। पर जैसे ही वो एलियन जैक पर हमला करने जाता, जैक अपने हाथ पर लगी हुई मशीन की मदद से एलियन के ऊपर लेजर बीम से फायर कर देता है, जिससे कि वो एलियन तुरंत ही मर गया था। लेकिन जैक एवा को देखने आया तब वो बहुत ही ज्यादा घायल हो चुकी होती है। जैक जैसे ही विड्रॉ और अपने बाकी दोस्तों के पास आता है, तभी उस इलाके में मौजूद आदिवासियों ने सभी को घेर लिया था। लेकिन अफसोस की बात यह होती है कि तब तक एवा अपनी जान छोड़ चुकी थी। वो सारे आदिवासी उन लोगों को लेकर अपने कबीले में आ गए थे। लेकिन जब आदिवासियों को भी पता चला कि एवा मर चुकी है, तब वो उसका अंतिम संस्कार करने के लिए आग के अंदर डाल देते हैं। जैक को बहुत बुरा लग रहा था कि वो एवा को प्रोटेक्ट ही नहीं कर पाया। तभी अचानक आग के अंदर अजीब तरीके की लपटें उठना स्टार्ट हो जाती हैं और अब तो अगले ही मोमेंट में एवा फिर से जिंदा हो चुकी थी, जो किसी जादू से कम नहीं लगता। एवा बिना कपड़ों के साथ धीरे धीरे चलते हुए जैक के पास आने लग जाती है। जैक ने तो एवा को कपड़े पहनाकर उसे गले से लगा लिया था। थोड़ी देर बाद जैक और उसके आदमियों को पता चला कि एवा उन सारे आदिवासियों की लैंग्वेज बोल पा रही है, लेकिन उसने ये आदिवासियों की लैंग्वेज पहले कभी नहीं सीखी थी। आखिर ये सारी चीजें एवा के साथ कैसे पॉसिबल हुई? तब जाकर एवा बताती है कि हमें उन एलियंस के अड्डे को ढूंढना पड़ेगा जहां से वो लोग अपने स्पेसशिप को ऑपरेट करते हैं, और उस अड्डे का लोकेशन सिर्फ और सिर्फ जैक ही बता सकता है। लेकिन जैक कह रहा था कि मुझे इस लोकेशन के बारे में कुछ आइडिया नहीं है, शायद मेरी याददाश्त पूरी तरीके से चली गई है। तब जाकर वहां के आदिवासी जैक को अजीब तरीके का लिक्विड पिला रहे थे, जिससे कि शायद जैक की याददाश्त वापस आ जाए। लिक्विड पीते ही जैक बेहोश हो गया था और उसे अजीब तरीके के विजन्स आते हैं। जैक देख रहा था कि उसकी वाइफ के साथ एलियंस ने उसे भी अपने स्पेसशिप के अंदर किडनैप कर लिया है, लेकिन जैक के वाइफ की बॉडी इतनी ज्यादा नाजुक होने के कारण वो उसे संभाल नहीं पाती और वो पूरी तरीके से मर जाती है। जिसके बाद एलियंस ने जैक की बॉडी पर एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट किया। एलियंस तो अपनी एडवांस टेक्नोलॉजी भी जैक के हाथ पर लगाकर चेक कर रहे थे, लेकिन तभी जैक अपने होश में आकर उस एलियन को मारते हुए स्पेसशिप से बाहर निकल गया था। और अब जैक को दिखाई देता है उन सारे एलियंस का वो बेस जहां से वो सब अपनी सारी स्पेसशिप को ऑपरेट करते थे। इसीलिए अब वो उन सभी को एलियंस के अड्डे के बारे में बताता है। उन आदिवासियों ने भी कहा कि हम भी एलियंस के साथ लड़ने में तुम्हारी मदद करेंगे। अगला दिन होने पर ही जैक अपने सारे साथियों को एलियंस के अड्डे पर लेके चले गया था, जिसके अंदर एलियन स्पेसशिप लगातार अंदर आते जा रही थी। विड्रॉ बोल रहा था कि हमें एलियंस का ये अड्डा खत्म करने के लिए बहुत सारे लोगों की जरूरत पड़ेगी, नहीं तो ये सारे एलियंस एकजुट होकर हम लोगों को एक ही बार में मारकर खत्म कर सकते थे। ये बात सुनने के बाद जैक अपने घोड़े को लेकर वहां से निकल जाता है। विड्रॉ और बाकी लोगों को लग रहा था कि जैक हमें छोड़कर हमेशा के लिए चला गया, लेकिन अब जैक अपने उन डाकू दोस्तों के पास आ जाता है जिसका वो कभी सरदार हुआ करता था। जैक ने तो अपने सारे दोस्तों को गिले शिकवे भुलाकर एक साथ मिलकर काम करने के लिए कहा, क्योंकि ये लड़ाई हम इंसानों के बीच में नहीं है, बल्कि एलियंस के अगेंस्ट है, जिसके बल्कि एलियंस के अगेंस्ट है जो हम सभी इंसानों को खत्म करके पृथ्वी पर कब्जा करना चाहते हैं। तब जाकर सारे डाकू जैक का साथ देने के लिए रेडी हो गए थे। वहां विड्रॉ सभी से बात कर रहा था कि हमारी टीम अब तो और भी ज्यादा कमजोर हो चुकी है, क्योंकि जैक के पास जो हथियार था वो उसे लेकर यहाँ से चला गया है। लेकिन अगले ही मोमेंट में जैक अपने बाकी सारे डाकू दोस्तों को लेकर वहां पहुंच गया था, जिसे देखकर विड्रॉ थोड़ा सा खुश हो जाता है और कहता है कि अब शायद हम उन एलियन से लड़ सकते हैं, क्योंकि हमारे पास अब बहुत सारे लोग हो चुके हैं। वो सारे लोग जल्द से जल्द उन एलियन के अड्डों तक पहुंच जाते हैं। आदिवासियों ने डिसाइड किया कि वो चट्टानों पर रहकर उन एलियंस पर फायर करेंगे और वहीं जैक के सारे दोस्त अपने साथ बहुत सारे बॉम्ब्स लेकर एलियंस के बनाए गए उस बड़े से स्ट्रक्चर के ऊपर चढ़ने लगे थे। वो सब तो एक एक करके सारे बॉम्ब्स उस जगह पर रखते जा रहे होते हैं। सारे के सारे बॉम्ब फिट करने के बाद वो सब तुरंत ही वहां से भागने लगे थे। कुछ ही देर में ही बॉम्ब ब्लास्ट होने के कारण उनका पूरा अड्डा तहस नहस होने लग जाता है, जिसकी वजह से उन एलियंस को पता चल गया था कि यहाँ पर इंसान आ चुके हैं और अब वो सब बाहर निकल के लगातार इंसानों पर हमला करने लगे थे। जैक, विड्रॉ और बाकी लोग भी उन एलियंस का डट कर सामना कर रहे होते हैं, लेकिन वो एलियंस इतने ज्यादा खौफनाक थे जिन्होंने विड्रॉ के बहुत सारे आदमियों को मारकर खत्म कर दिया था। विड्रॉ को इस बात पर बहुत ज्यादा बुरा लगता है, इसीलिए अब वो एलियंस को और भी दुगनी तरीके से मारने लगा था।
अब एक बहुत ही अच्छा मौका देखकर एवा और जैक उस अड्डे के अंदर घुस जाते हैं। आगे जाने पर जैक ने देखा कि ये सारे एलियंस तो जमीन के अंदर से सारा सोना एब्जॉर्ब कर रहे हैं। जरूर ये सारे एलियंस को सोने से कुछ एनर्जी प्रोवाइड होती थी, इसीलिए वो पृथ्वी से सारा सोना एब्जॉर्ब करके अपनी ग्रह पर ट्रांसफर करते जा रहे होते हैं। अब तो वो सारे एलियंस बाहर निकलकर विड्रॉ के लोगों को बहुत ही गंदी तरीके से मार रहे होते हैं। जैक भी उस जगह पर मौजूद नहीं था जो इतने बड़े बड़े एलियंस को एक ही बार में खत्म कर दे। यहाँ एवा और जैक जैसे ही थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, तभी उन्होंने देखा कि एलियंस ने जिन लोगों को किडनैप किया होता है वो सारे लोग अजीब तरीके से खड़े होकर ऊपर की तरफ देख रहे थे, जिसे जैसे कि उन्हें किसी ने हिप्नोटाइज कर लिया हो। एवा जैक को कहती है कि कुछ भी हो जाए तुम ऊपर से आ रही रोशनी को देखना मत, लेकिन एवा उस रोशनी को बिना देखे उसके ऊपर गोली चला देती है, जिससे कि वो चमकती हुई लिक्विड पूरी तरीके से फट चुकी थी। और अब रोशनी के खत्म होने के कारण वो सारे लोग भी जो हिप्नोटाइज हो चुके थे वो अब नॉर्मल हो जाते हैं। एवा और जैक ने तो तुरंत ही उन सारे लोगों को आजाद किया और बाहर जाने के लिए कहा, पर तभी उनके रास्ते में एक बहुत ही खतरनाक एलियन आ जाता है। जैक तो उस एलियन से फाइट करने में लगातार बिजी हो गया था। एवा तो बाकी फंसे हुए लोगों की मदद करती है उस जगह से दूर जाने के लिए। जैक ने तो बड़ी मुश्किल से उस एलियन को अपने हथियार की मदद से मार गिराया था। बाहर की तरफ एक लड़का अपने कुत्ते के साथ सारी चीजें देख रहा होता है, लेकिन उसके कुत्ते के चिल्लाने की वजह से एक एलियन उसकी तरफ अट्रैक्ट हो चुका था। वो बच्चा जल्द से जल्द एक कोने के अंदर चला गया था और वो एलियन उसे पकड़ने के लिए लगातार पीछे भाग रहा था। लकीली उस बच्चे के पास एक चाकू होता है जिसकी मदद से उसने एलियन के पेट में घुसा दिया था। वो एलियन तो तुरंत ही वहां गिरकर मर जाता है। अब यहाँ पर एवा जैक को बता रही थी कि मैं इस पूरे स्पेसशिप को डिस्ट्रॉय कर सकती हूँ, लेकिन इसके लिए मुझे तुम्हारे हाथ पर लगे हुए उस एडवांस डिवाइस की जरूरत पड़ेगी। एवा तो अब बड़े प्यार से जैक को किस करने लग जाती है, जिससे कि जैक के हाथ से वो डिवाइस निकल गया था। जैक के परमिशन देने के बाद एवा निकल पड़ी थी उस डिवाइस को लेकर ब्लास्ट करने के लिए। जैक उसके पीछे नहीं जा पाता, इसीलिए वो नीचे ही रह जाता है। थोड़ा और आगे चलने पर जैक उस जगह पर पहुंच जाता है जहां पर एलियन सोना स्टोर करते थे, पर तब तक एक खतरनाक एलियन ने जैक के ऊपर हमला कर दिया था। अब तो जैक के पास उसका हथियार भी नहीं मौजूद होता, जिसकी वजह से वो एलियन जैक को अपने साथ पकड़ लेता है। ये वही एलियन था जिसे कि जैक चकमा देकर वहां से भाग गया था, पर अब वो एलियन फिर से जैक के ऊपर एक्सपेरिमेंट करने के लिए उसके बॉडी में रॉड घुसाने लगता है, लेकिन विड्रॉ तुरंत ही वहां आकर उस एलियन पे लगातार फायर करने लगा था। एलियन तो गुस्से में आकर विड्रॉ के ऊपर हमला करने जाता है, तभी दूसरी तरफ से जैक भी पलटवार कर रहा था उस एलियन के ऊपर। देखते ही देखते दोनों ने उस एलियन को पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया था। अब यहाँ एलियन द्वारा किडनैप किए गए सारे लोग स्पेसशिप से बाहर निकल जाते हैं। वहाँ एलियंस के अड्डे में एवा लगातार उस जगह पर बढ़ते जा रही थी जहाँ पर वो इस डिवाइस की मदद से एक बड़ा सा धमाका कर सके, लेकिन ये बात शायद से एलियंस को पता चल जाती है, इसीलिए वो एलियन द्वारा बनाए गए पूरे हेडक्वार्टर को उड़ाने लग जाते हैं।
जैक और विड्रॉ भी जल्द से जल्द बाहर निकल गए थे, लेकिन एवा तब तक उस जगह पर पहुंचकर डिवाइस को एक्टिवेट कर देती है, जिससे कि एलियंस द्वारा बनाई गई वो मेगा स्पेसशिप हवा में ही ब्लास्ट हो जाती है। वो तो पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी थी, पर अफसोस एवा ने इन सारी चीजों के लिए अपनी जान दे दी। एलियंस द्वारा सारे किडनैप किए गए लोग अब सही सलामत अपनी फैमिली के पास वापस लौट जाते हैं। जैक यहाँ पर फिर से अकेला हो गया था, इसीलिए वह अपने सफर पर निकल पड़ता है अलग अलग जगह पर जाने के लिए। और इसी तरीके से हमारी ये अनोखी स्टोरी यहीं पर खत्म हो चुकी थी। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार कहानियों में, तब तक के लिए बाय बाय।